तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Shahi Paneer की recipe. बिल्कुल शादी वाला ये Shahi Paneer मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए फिर रेसिपी की तरफ चलते हैं, क्योंकि आप रेसिपी देखेंगे तो आपको खुद भी पता चल जाएगा कि ये वीडियो कितनी इजी और रेसिपी कितनी टेस्टी है। तो चलिए फिर वीडियो की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे डालना है दो बड़े चम्मच ऑयल के, और जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसी के साथ मैं यहाँ डालूँगी 400 ग्राम पनीर, जिसको मैंने मोटे मोटे क्यूब्स में कट किया हुआ है। ये देखिए इस तरह से क्यूब्स में कट कर लेना है और इन्हें हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो सारे पनीर मैं डाल देती हूँ और इनको हल्का सा शैलो फ्राई कर लेती हूँ। आप चाहें तो कच्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरीके से बनाने से बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पे मैंने पनीर सारा डाल दिया है और हल्का सा इसको हम शैलो फ्राई कर लेंगे। तो इसको पलट लेते हैं और सारे साइड से अच्छा सा इनको शैलो फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए पनीर भी जो है बहुत जल्दी कुछ ही देर में यहाँ पे फ्राई होके तैयार है। अब इनको निकाल लेते हैं हम यहाँ पे। तो देखिए सारे पनीर मैंने हल्के हल्के ही फ्राई किए हैं, बहुत ज़्यादा नहीं किए, जल गए हों, बस इतना ही हमें करना है। तो बस यहाँ पे अब इसको प्लेट में मैं निकाल लेती हूँ सारे पनीर को और इसको फिर साइड में रख देंगे। अब जो यहाँ पे तेल बच गया है उसी तेल में अब मैं डालूँगी यहाँ पे आधा चम्मच यहाँ पे डाल दूँगी जीरा, इसी के साथ दस डालेंगे काली मिर्च, और यहाँ पे अब डाल रही हूँ मैं एक तेज़पत्ता, चार यहाँ पे मैं डाल रही हूँ लौंग, एक सिनेमन स्टिक, इसी के साथ एक बड़ी इलायची काली वाली और चार यहाँ पे छोटी इलायची। और थोड़ा सा यहाँ पे इसको भून लेंगे ताकि इसका अरोमा भी ऑयल में अच्छे से मिल जाए। तो यहाँ देखिए इसको मैंने यहाँ पे अच्छे से भून लिया है। अब आती है यहाँ पे प्याज डालने की बारी। तो यहाँ मैं देखिए डाल रही हूँ दो प्याज, जिसको मैंने पतले पतले स्लाइसेस में कट किया हुआ है। आपको रेशियो यहाँ पे ध्यान रखना है। तो यहाँ पे रेशियो आपको अच्छे से ध्यान रखना है। दो प्याज है तो चार टमाटर लेना है। हल्का सा यहाँ पे प्याज को हमें भून लेना है, कलर नहीं चेंज होना चाहिए, बस हल्का सा ही भुनना है। तो यहाँ पे देखिए प्याज को मैंने थोड़ा सा चला लिया बस। अब यहाँ पे देखिए चार मैं टमाटर डाल रही हूँ, इसको मैंने असली चॉप कर लिया है बस। अब यहाँ पे डाल रही हूँ मैं छः से सात लहसुन की कलियाँ और इसी के साथ मैं डाल रही हूँ आधा इंच अदरक, थोड़े से यहाँ पे मैंने देखिए धनिए के यहाँ पे पीछे की स्टेम्स डालनी है, और यहाँ पे दो हरी मिर्च और काजू यहाँ पे पंद्रह से बीस यहाँ पे काजू जाएंगे इसके अंदर। इसमें काजू जो है काफ़ी ज़्यादा जाता है, तो आपको ये चीज़ जो प्रपोर्शन मैं बता रही हूँ आपको, वो आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और ये देखिए यहाँ पे मैंने जो है धनिए के यहाँ पे पीछे स्टेम्स डाले हैं, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। दो से तीन कश्मीरी लाल मिर्च साबुत, आप चाहें तो पाउडर भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे हाफ़ टी स्पून मैं नमक का डाल दूँगी। देखिए नमक का डाल दिया मैंने और अच्छे से यहाँ पे इसको अब मैश कर ले हुए मैश करते हुए पकाना है जब तक टमाटर अच्छे से गल ना जाए। तो बस यहाँ पे पहले इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा ये गल जाए तो ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ये गल गया है। अब करना क्या है, यहाँ पे मैं डाल रही हूँ गर्म पानी में डाल रही हूँ, आपको ठंडा पानी नहीं डालना है, गर्म पानी डालना है। और इसको अब यहाँ पे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसको यहाँ पे ढक के हम पकाएंगे ताकि ये अच्छे तरीके से गल जाए, सारी चीज़ें आपस में अच्छे तरीके से मिल जाएं। तो चलिए इसको ढक के पका लेते हैं। तो मुश्किल से पाँच से छः मिनट लगेगा, ये पक के तैयार हो जाएगा अच्छे तरीके से। तो ये देखिए सारी चीज़ें ऑलमोस्ट आपस में मिल गई हैं, अच्छे से गल गई हैं। और यहाँ पे अब इसको देखिए मैं मिक्स करने के बाद गैस को बंद करके पहले यहाँ पे मैं क्या करूँगी, रिमूव कर लूँगी यहाँ पे तेज़पत्ता, सिनेमन स्टिक और ये बड़ी वाली काली इलायची को हमें यहाँ से रिमूव कर लेना है। ये हम आ, ग्रेवी में नहीं डालेंगे, नहीं पीसेंगे। तो बस यहाँ पे देखिए अब ये मैं काली मिर्च भी निकाल दे रही हूँ, साबुत इलायची, काली मिर्च सॉरी साबुत बड़ी इलायची मैं यहाँ पे निकाल दे रही हूँ। अब यहाँ पे इसको देखिए मिक्स करने के बाद ये तैयार है और जब ये ठंडा हो जाएगा ना तब इसको हम पीसेंगे। तो इसको ठंडा कर लेते हैं और फिर इसके बाद हम इसको पीसते हैं। गैस को बंद करके अच्छे से ठंडा करने के बाद अब देखिए यहाँ पे मैं इसको मिक्सर जार में डाल रही हूँ और मिक्सर जार में डालने के बाद इसको हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक एकदम फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको फटाफट से तैयार कर लेती हूँ पीस के। तो यहाँ देखिए पीसने के बाद इसको हमें छान लेना है, जो भी रेशे हैं वो नहीं आने चाहिए मुंह में, क्योंकि हम यहाँ पे Shahi Paneer बना रहे हैं, उसकी जो gravy है बहुत ही स्मूथ होती है। तो यहाँ पे देखिए ये जो छान लेंगे ना, छानने के बाद जो हमें gravy मिलेगी एकदम स्मूथ मिलेगी, बहुत ही रिच मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए छान लेते हैं और छानने के बाद देखिए लास्ट में ना इस तरीके से ये जो मसाला है ये बच जाएगा, ये देखिए इस तरीके से। तो ये मसाला हम यूज़ नहीं करेंगे, इसको हम फेंक देंगे। तो छानने से gravy का टेस्ट बहुत बढ़िया आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं सारा जो ये मसाला है इसको साइड में रखती हूँ। रेडी हो गया है हमारा ये मसाला Shahi Paneer का। अब करना क्या है, यहाँ पे मैंने आधा कप मैंने दही लिया है, इसमें हाफ टी स्पून हल्दी डालेंगे, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे इसके अंदर। इसी के साथ यहाँ डालूंगी मैं एक चम्मच डालूंगी ज़ीरा पाउडर और डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैं डालूंगी धनिया पाउडर। तो यहाँ पे इन आ, सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से मिला लेना है, हमें इसका एकदम स्मूथ टेक्सचर कर लेना है दही का मसालों के साथ। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो जो दही है यहाँ पे काफ़ी थिक दिख रही है मुझे, तो इसमें मैं पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और फिर इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, क्योंकि ये देखिए बहुत ज़्यादा जो है थिक लग रही है। अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया, लेकिन मुझको उसका कंसिस्टेंसी है वो स्मूथ करनी है, तो मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से स्मूथ कर लेती हूँ। और ये देखिए अच्छे से इसको मिला लेंगे ना तो जो इसकी कंसिस्टेंसी है, जो इसका लुक है बहुत स्मूथ आ जाएगा, तो टेक्सचर बहुत ही स्मूथ आएगा, तो gravy बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो ये देखिए और अगर आप एकदम गाढ़ी गाढ़ी डालेंगे ना दही को कढ़ाई में तो फटने का डर रहता है। तो यहाँ पे अब दो बड़े चम्मच मैं डाल दूँगी ऑयल के और इसी के साथ डालूँगी मैं एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मैं डालूँगी बटर का। तो देखिए फ्लेम को एकदम लो पे रखिएगा, एकदम लो पे रखिएगा, गर्म नहीं होना चाहिए बहुत ज़्यादा ऑयल। अब इसमें देखिए अब ये बटर जो है अच्छे से गला भी नहीं है, लेकिन अब इसमें मैं आगे आ, मिलाने जा रही हूँ। एक चम्मच यहाँ पे मैं मिलाऊंगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का और इसको हम फटाफट से मिक्स करना शुरू कर देंगे ताकि जो हमारी ग्रेवी का कलर है वो बहुत ही बढ़िया आ जाए। तो बस यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब जो हमने दही का पेस्ट बना के रखा है ना वो अब सारा इसमें डाल देंगे और चलाते रहेंगे कंटिन्यूसली। फ्लेम आपका एकदम लो पे रहना चाहिए, नहीं जो दही है ना वो फट जाएगी। तो आपको ये कंटिन्यूसली चलाना है, अच्छे से चलाते जाना है, हाथ नहीं रुकना चाहिए आपका, क्योंकि कुछ देर आप इसको चला लेंगे ना तो दही फटेगी नहीं। तो देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा पका ले रही हूँ। और थोड़ा सा पकाने के बाद ना अब जो हमने पेस्ट तैयार किया था टमाटर वगैरह और जो हमने छान के रखा था, ये वही पेस्ट है, सारा पेस्ट इसमें डाल देंगे। तो देखिए डाल देते हैं सारा पेस्ट। आप देखिए इसका जो मसाला हमने तैयार किया है उसका बहुत ही स्मूथ टेक्सचर आएगा। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे Shahi Paneer को, और बिल्कुल भी मतलब ऐसा नहीं कि ख़राब लगेगा, इतना टेस्टी कि आप उंगलियां चाट जाएंगे खाने के साथ साथ। तो बस यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स करना है और अब बेसिकली हमें यहाँ पे मसाले को अच्छे से पकाना है। तो बस यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद ना अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ चीनी डाल रही हूँ थोड़ा सा यहाँ पे मैं, तो ज़्यादा नहीं डालूँगी, मैं हाफ़ टी स्पून डाल रही हूँ। अगर आपको मीठा थोड़ा अच्छा लगता है Shahi Paneer तो आप एक चम्मच डाल सकते हैं, इसमें आप शहद भी डाल सकते हैं। मैं चीनी डाल रही हूँ, चीनी से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो बस यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको और बस थोड़ा सा पकने देंगे। इसी के साथ मैं अब डाल दूँगी ग्रेवी जो है कंसिस्टेंसी ठीक करूँगी। गर्म पानी डालेंगे, ठंडा नहीं डालना है यहाँ पे हमें, गर्म पानी डाल के इसी कंसिस्टेंसी में ठीक कर ले रही हूँ, क्योंकि Shahi Paneer की ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली तो होती नहीं है, थिक होती है, तो आप अपने हिसाब से कंसिस्टेंसी को ठीक कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए मैंने इसको ठीक कर लिया है और ढक के थोड़ा सा पका लेते हैं ताकि जो सारे मसाले हैं वो भी आपस में अच्छे से ग्रेवी के साथ अच्छे से मिल जाएं, दही वगैरह के साथ। तो बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आती है इसमें पनीर डालने की बारी। तो पनीर जो है सारा डाल देते हैं इसमें और इस तरीके का आप Shahi Paneer घर पे बनाएंगे ना तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे और बहुत ही बढ़िया बनता है। कोई भी रेसिपी मैं घर पे ट्राई कर लेती हूँ, उसके बाद ही मैं वीडियो अपलोड करती हूँ, जब घर वालों को अच्छे से पसंद आ जाती है उसके बाद ही। तो आप ये वीडियो ट्राई करके देखिए, आपको भी ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी ये रेसिपी। तो बस यहाँ पे अच्छे से पनीर को मिक्स कर लिया मैंने और ग्रेवी देखिए आप, टेक्सचर आप देख सकते हैं, इतना स्मूथ इसका टेक्सचर आया है ना, बहुत ही बढ़िया ग्रेवी है। पनीर ना भी होगा इसमें ना तो आप ग्रेवी के साथ ही बहुत बढ़िया से खा लेंगे। अब एक चम्मच इसमें कसूरी मेथी मैंने डाल दिया है अच्छे से, पहले कसूरी मेथी को भून लिया था, इसको क्रश करके डाल दिया। अब एक चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाल देंगे। कुछ चीज़ें हैं जो कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ बनती हैं तो बहुत ही टेस्टी बनती है। कब मसाला किस टाइम जाएगा उस टाइम से अगर आप बनाएंगे तो आपकी सारी चीज़ें बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मसालों को और यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इसको अब देखिए यहाँ पे मैं अब डाल रही हूँ, आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। आप यहाँ पे इस टाइम नमक अपनी जो है चेक कर सकते हैं। तो नमक मेरे को यहाँ पे कम लग रहा था तो मैंने आधा चम्मच नमक और डाल दिया है। आप आप जो है चेक कर सकते हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच में घर की मलाई डाल रही हूँ। इस बेसिकली इसमें क्रीम जाता है, लेकिन घर की मलाई इसमें बहुत ही बढ़िया काम कर गई। तो मैंने यहाँ पे घर की मलाई जो है बहुत आसानी से घर पे मिल जाती है तो मैंने वही डाल दिया है। अब यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं अब डाल दूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। पहले ही आपको डाल देना ताकि वो इसके अंदर ना जाए, क्योंकि जब धनिया हम डालते हैं ना तो धनिया भी अपना कलर छोड़ता है। आपने कभी देखा होगा धनिया को अगर आप काट के रख के छोड़ देंगे ना तो वो थोड़ा सा रेडिश कलर छोड़ने लगता है। तो यहाँ पे अब देखिए धनिया को मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है ताकि जो gravy का जो कलर है ना बहुत ही बढ़िया निखर के आ जाए। अब ढक के मैंने पका लिया। अब आप देखिए इसका Shahi Paneer का कलर देखिए, इतनी बढ़िया ये Shahi Paneer बनी है ना कि आप जब बनाएंगे ना इस तरीके से तो आप खुद ही जान जाएंगे कि बहुत ही बढ़िया Shahi Paneer आप घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पे डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ऑलमोस्ट यहाँ पे Shahi Paneer बनके तैयार है। शादी वाले से भी बहुत बढ़िया, क्योंकि शादी वाले में ज़्यादातर इतना टेस्ट नहीं होता, लेकिन आपको घर पे पता है किस तरीके से बना रहे हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, कमेंट बॉक्स में मेरे को आप ज़रूर लिख के बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय।